बाल्विवा के विरुद्धिर राजस्तान राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण अजमेर के निरिशानुसार चलाय जारे अभ्यान के क्रम में शनिवार को जिला विधिक सेवा प्राधिकरण ने व्यगवाना गाउ में बाल्विवार उप्थाम के लिए जन जागरुपता र रेली निकाली 18 मैं को पीपल पुर्णिमा के मौके पर कई गाहों में बाल विवा किये जाते हैं जो कानूनन अपराद है ADJ डॉक्टर शक्तिसिंग शेखावत ने बताया कि बाल विवा अपराद है और इससे बच्चों की जंदगी कराब हो जाती है तता भविश अंदिकार मैं हो जाता है इसके साथ ही इन जन जागुक्ता रेली में ग्रामिनों ने शपत ली कि वे अपने नावालिक बच्चों की शादी नहीं करेंगे दॉक्टर शेखावत ने बताया कि बाल विवा निशेत अभ्यान संपुर्ण जिले में चलाया जा रहा है राजस्तान में आखाती जेवन पीपल पूर्णीमा के उसर पर अत्यदिक विवाओं का आयोजन होता है जिसमें बाल विवा भी कर दिये जाते हैं तो आज उसी कड़ी में कगवाना में साथ स्कूलों के बच्चों के द्वारा एक विशाल जागरुकतार एली का आयोजन किया गया जो विविन वहां के मुख्यमार्गों से गाउं से होती हुई उसका निकास रखा गया ताकि लोगों में जन जागरती बढ़े और बालिवा जैसी जो सामजिक कुरूती है उसका अजमिर जिलिसे पूर्णतिया अंत हो सके उसी करम में एक विदिक्ष साकसरता शिविर का भी आयोजन किया गया जिसमें बालिवा के समंदित जितने प्रावधान है जो कानून में जितने प्रावधान दिये गया है उन सब का भी उसमें उल्ले किया गया सरलवासा में और उनको बताया गया और उनसे रोगता मेहतू लोगों को मोटिवेट करें जाग रुकता करें अभी चुंकि हमें कई बार बालिवा की सूचना मिली हैं और हमने बालिवाओं को रुखवाया भी है उसमें पुलिस प्रसासन का भी बहुत अच्छा से योग मिल रहा है और अब तक हम लगवग 15-16 बालिवा रुखवा भी च सके और इसको रोकने के लिए लोग आ गया सके और राजस्तान राज्यवितिक शिवा प्रादिगंड के जो निर्देश आमसार अभी हान चल रहा है वो सपल बन सब्सक्राइब करें साथ ही शेहर से जुड़ी तमाम खबरों के तुरंत अपडेट्स के लिए बेल आइकन प को शेयर करें पिजा पॉइंट कंगार फुट डिलिशिस मोमेंट